Hello friends, welcome to Priyansh academy. आज का हमारा जो लेसन रहेगा वो रहेगा फंडामेंटल राइट्स के बारे में। देखो वैसे हमारा जो शेड्यूल था वो शेड्यूल चल रहा था हमारा टेस्ट का, कि हमारा जो शेड्यूल था वो टेस्ट का चल रहा था। ये प्रस्तावना का हमारा टेस्ट हो चुका है, इसके बाद में जो सिटीजनशिप और इंडियन टेरिटरीज है उनका टेस्ट हो चुका था। फंडामेंटल राइट्स का हमारा ये टेस्ट होना था, ठीक है, लेकिन मैंने इसके बाद में फंडामेंटल राइट्स का टेस्ट आज आपके सामने टेस्ट नहीं, मैं पूरा लेसन यहाँ पे प्रेजेंट करूँगा फंडामेंटल राइट्स का, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे देखो हुआ क्या कि फंडामेंटल राइट्स से लगभग है ना, मतलब कि मोर देन हंड्रेड क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो मैंने सोचा कि अगर मैं पूरा लेसन अगर आपको कवर कराऊँगा तो फिर ये हंड्रेड क्वेश्चन तो आप खुद ही कवर कर लोगे, या फिर इसके बाद में टेस्ट रखा जाए। इससे पहले आपको फंडामेंटल राइट्स के बारे में एक राइट इन्फॉर्मेशन और एक बेसिक और एक बेस्ट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश की जाए। तो मैंने बस आज ये टेस्ट नहीं करके यहाँ पे मैंने पूरा लेसन यहाँ पे फंडामेंटल राइट्स के बारे में बनाया है। आ, बहुत ही शानदार एक लेसन मैंने यहाँ पे प्रेजेंट किया है और मैंने टारगेट भी रखा है कि कम से कम यहाँ पे हंड्रेड लाइक्स अगर मेरे को आएँगे देन मैं इसके बाद में नेक्स्ट लेसन मैं क्रिएट करूँगा। तो देखो बात करते हैं सबसे पहले कि फंडामेंटल राइट्स के बारे में, ठीक है, कि फंडामेंटल राइट्स जो है वो आए कहाँ से। तो मतलब ऐसे तो नहीं ना कि पहले दिन से ही फंडामेंटल राइट्स हमारे पास में आ गए, हमारे पास में मिलना शुरू हो गया। फंडामेंटल राइट्स अपने ओरिजिन में फंडामेंटल राइट्स थे ही नहीं, ठीक है ना, कि पहले सबसे पहले फंडामेंटल राइट्स का कॉन्सेप्ट नहीं था। इससे पहले जो कॉन्सेप्ट था ना, तो देखो यहाँ से शुरू है ये कि सबसे पहले जो था वो था नेचुरल राइट्स, यानी कि अगर मतलब कि इंसान जन्म लेता है तो वो प्रकृति में क्या है, फ्री है, तो उसको कुछ राइट्स मिलने चाहिए। तो यहाँ से सबसे पहले बात शुरू होती है नेचुरल राइट्स की, ओके, कि नेचर उसको कुछ राइट्स देती है, तो वो जैसे फूड है, ठीक है, कि ऐसे जो बेसिक राइट्स जो उसको नेचर देती है, फूड है, एयर है, ठीक है ना, और उसको जो रहने के लिए मतलब जगह चाहिए, ये बेसिक जो नीड्स थी उसकी, उनको कहा गया नेचुरल राइट्स। उसके बाद में थोड़ा सा इनमें चेंज होता है और बात होती है नागरिक अधिकारों की, क्योंकि ये सबसे पहले ओरिजिन की बात है, ठीक है। इसके बाद में क्या बनते हैं, इसके बाद में देश बनना शुरू होते हैं, कंट्री बनना, यानी कि एक नेशन बनने शुरू होते हैं, ठीक है। नेशन यानी कि राष्ट्र जब बनने शुरू होते हैं तब बात होती है, हर नेशन क्या करता है, अपने ना सिटीजन्स की बात करता है कि मैं मेरे सिटीजन्स को कौन कौन से राइट्स दूँ, ठीक है। तो वो होते हैं सिटीजन राइट्स। और बेसिकली इसमें बात जो होती है वो होती है लिबर्टी की। इसमें जब बात होती है कि जो सिटीजन राइट्स थे उसमें सबसे पहले जो बात होती है वो होती है लिबर्टी की बात होती है, ठीक है। ऐसे ही ये काम आगे बढ़ा और इसके बाद में आते हैं जो पॉलिटिकल राइट्स और सामाजिक अधिकार, ठीक है। ये जो नागरिक अधिकार थे इनको कहा गया था फर्स्ट जनरेशन राइट्स, ठीक है। ये क्या थे, फर्स्ट जनरेशन राइट्स थे कि यहाँ से राइट्स जो है उनका ना जो है डेवलपमेंट शुरू हुआ है, तो इनको फर्स्ट जनरेशन राइट्स बोला गया था। किसको, नागरिक अधिकारों को। इसके बाद में देखो प्रोसीजर आगे बढ़ते हैं।
इसके बाद में आते हैं राजनीतिक अधिकार, पॉलिटिकल जो राइट्स हैं वो। इसके बाद में पॉलिटिकल राइट्स के बाद में जब ये सेकंड जनरेशन के राइट्स जब आते हैं, ये है सेकंड जनरेशन जिसमें सामाजिक अधिकारों की बात की गई कि समाज की सोसाइटी के सभी लोगों को है ना कुछ अधिकार मिलने चाहिए, नहीं कि सिर्फ है ना अपने मतलब जो हैं सिटीजन है उन्हीं को क्यों मिले, सभी को कुछ राइट्स मिलने चाहिए। तो इनमें बात हुई सामाजिक अधिकारों की, सोशल राइट्स की, इनको सेकंड जनरेशन राइट्स बोला जाता है। और बेसिकली जो इनमें बात थी वो थी समानता की, क्योंकि इसमें कहा क्या, क्या कहा गया, सोशल की बात ज़्यादा की गई इसमें ना, कि समाज की बात ज़्यादा की गई, तो कि समाज के सभी लोगों को राइट्स मिलने चाहिए। और समाज से यहाँ पे मतलब था पूरे है ना जो विश्व था, पूरी जो यूनिवर्स है उससे मतलब था, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली किसकी बात हुई थी, समानता की। फर्स्ट जनरेशन के जो राइट है उसमें बात हुई थी लिबर्टी की, इसके बाद में बात होती है समानता की, इक्वलिटी की यहाँ पे बात होती है, इक्वालिटी की। इसके बाद में थर्ड जनरेशन जो राइट्स थे वो थे सांस्कृतिक राइट्स, ठीक है ना, वो थे कल्चरल राइट्स। इसमें एक वेलफेयर स्टेट के ना जो है संकल्पना एक जो सामने आती है कि वेलफेयर एक स्टेट होना चाहिए जिसमें सभी को ज़्यादा से ज़्यादा राइट्स बननी चाहिए। इसी के बाद में बात होती है ह्यूमन राइट्स की, ठीक है। इसके बाद में क्या आता है, मानव अधिकार आता है, ह्यूमन राइट्स आते हैं। और ह्यूमन राइट्स की जो एक बेसिकली जो घोषणा की गई थी वो की गई थी 10 अक्टूबर 1948 में, जो यूएन है इसने एक घोषणा करी थी कि एक ह्यूमन राइट्स मिलने चाहिए। और इन्हीं ह्यूमन राइट्स में से निकला Fundamental Rights, कि इन ह्यूमन राइट्स में से कुछ राइट्स ऐसे हैं जिनको कभी ख़त्म नहीं किया जा सकता, ठीक है ना, जो बहुत बेसिक हैं और वो मिलने ही चाहिए। अगर एक इंसान को ज़िंदा रहना है तो उसके जीवन के लिए जो आवश्यकताएं हैं कि बेसिक नीड्स हैं वही क्या Fundamental Rights हैं जो कहाँ से निकले, ह्यूमन राइट्स में से ही निकले। तो वो ज़्यादातर कंट्रीज ने क्या हुआ नाइनटीन सेंचुरी के अंदर है ना ह्यूमन राइट्स को देना शुरू किया। और 1948 यहाँ पे देखो डेट क्या है, 1948 है, और इसी टाइम पे अपना भारत 1947 में आज़ाद होता है। और 1948 में ही हमारा क्या है संविधान बन रहा था। 1948 में क्या था, हमारा जो संविधान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसकी फ्रेमिंग हो रही थी। तो हमने भी क्या किया फिर है ना ह्यूमन राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़े, और फिर देखो किस तरह से हमने जोड़े। अब बात करते हैं फंडामेंटल देखो राइट्स क्या हैं कि क्या होते हैं। तो मूल अधिकार क्या होते हैं, शासकीय शक्ति होती है, इनकी जो गवर्नमेंट होती है, ठीक है ना, ठीक है, जो गवर्नमेंट होती है उससे क्या करते हैं, व्यक्ति की स्वतंत्रता की रक्षा करते हैं कि जो पर्सनल इंडिविजुअल्स जो पर्सनस हैं उनके क्या करते हैं, वो लिबर्टी की उनकी क्या रक्षा करते हैं, उनको सिक्योर करते हैं, लिबर्टी सिक्योर करते हैं, ठीक है, किससे, गवर्नमेंट से। ऐतिहासिक संदर्भ देखते हैं कि कहाँ से शुरू हुआ था ना जो है Fundamental Rights <clears throat> के बारे में कहाँ से बातें शुरू होती हैं। सबसे पहले हमें जानकारी मिलती है 1215 में, ठीक है ना, जिसमें क्या करते हैं, ब्रिटेन का सम्राट होता है वो एक लिखित है ना जो एक लेटर देता है, उसमें क्या करता है वो राइट्स की बात करता है, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ राइट्स की बात हो रही है, नहीं कि Fundamental Rights की हो रही है, तो वो राइट्स की बात करता है और राइट्स कुछ है जो ब्रिटेन के लोगों को देता है। इसके बाद में नाइन सिक्सटीन एटी नाइन, ठीक है, यहाँ पे एक बिल ऑफ राइट्स आता है, ब्रिटेन, ब्रिटेन का सम्राट ये लेके आता है बिल ऑफ राइट्स, और ब्रिटेन के जो लोग हैं, ठीक है, ब्रिटेन के जो निवासी हैं, इनको क्या करता है, कुछ राइट्स है ना प्रोवाइड करवाए जाते हैं। इस टाइम पे क्या होता है, जितने भी जो ब्रिटेन के जो सम्राट थे, ठीक है ना, ब्रिटेन के जो जितने भी राजा थे, उन राजाओं ने क्या किया, किसी ने कोई अधिकार दिया, किसी ने मान लीजिए ए अधिकार दिया, किसी ने बी दे दिया, किसी ने जो है सी दे दिया। तो इन सभी को क्या किया गया, इन सभी को फ्रेम किया गया, ठीक है, कब, 1969 में, ठीक है, नाइनटीन सॉरी 1689 में इनको फ्रेम किया गया और इसी को बोला गया बिल ऑफ राइट्स। ओके, इसको क्या बोला गया, बिल ऑफ राइट्स। इसके बाद में देखो फ्रांस, फ्रांस ने भी ना क्या हुआ, मानव के नागरिक अधिकारों की घोषणा पत्र की घोषणा करता है। और फ्रांस में तो ऐसे भी होता है कि जो राइट्स नहीं मिलने के कारण जो लुई थे वहाँ के जो राजा थे लुई सिक्सटीन्थ, इनको फांसी पे लटका दिया जाता है मूल अधिकारों के लिए कि मूल अधिकार नहीं दिए जाते हैं, तो इनको क्या करते हैं, फांसी पे इनको लटका दिया जाता है। सबसे पहले जो मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल अगर किसी ने ना कॉन्स्टिट्यूशन में जोड़ा है तो वो है अमेरिका, ठीक है। इन्होंने ये जो फ्रांस और ब्रिटेन है, इन्होंने राइट्स की बात तो करी, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन में इन्होंने जगह नहीं दी। कॉन्स्टिट्यूशन में जगह किसने दी, सबसे पहले अमेरिका ने दी, और उन्होंने एक बिल ऑफ राइट्स लेके आए। अच्छा, अब जो कॉन्स्टिट्यूशन है यूएसए का, इस जो मूल कॉन्स्टिट्यूशन था, ठीक है, जो बेसिक कॉन्स्टिट्यूशन था, उसमें तो फंडामेंटल राइट्स नहीं थे, लेकिन इन्होंने इसके बाद में क्या किया, फोर्टीन्थ अमेंडमेंट किया। फोर्टीन्थ अमेंडमेंट करके क्या किया, जो है बिल ऑफ राइट्स लेके आए, और फिर इन्होंने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में क्या हुआ, फंडामेंटल राइट्स को जगह दी। यहीं से क्या हुआ, फंडामेंटल राइट्स फिर सभी के कॉन्स्टिट्यूशन में जुड़ने लगे। इसके बाद में एक डिक्लेरेशन होता है यूएनओ का, 10 दिसंबर 1948 को ये डिक्लेरेशन होता है, और फिर ह्यूमन राइट्स की बात होती है, ठीक है ना, कब, 1948 में। और ज़्यादातर जो ब्रिटेन की जो अंडर में जो कंट्री थे, उपनिवेश थे, कॉलोनीज थे, वो इसी टाइम पे क्या होता है, 1945 से आज़ाद होने लगते हैं वर्ल्ड वॉर के बाद में, और 19 जो सिक्सटी दौर वाला है वहाँ तक आज़ाद होते हैं। तो ज़्यादातर फिर क्या कॉन्स्टिट्यूशन जिनका फ्रेम हुआ, उन सभी लोगों ने अपने अपने जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट्स को ऐड किया। और हम भी क्या इसी टाइम पे आज़ाद होते तो हमने भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में फंडामेंटल राइट्स को क्या ऐड किया। अब जो हमने जो राइट्स ऐड करे हैं, ठीक है ना, हमने जो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसमें राइट्स ऐड करे ना, वो दो तरह के राइट्स हमने ऐड करे। पहले तो कौन से हैं, फंडामेंटल राइट्स हैं, ठीक है ना, ये हैं फंडामेंटल राइट्स जो कहाँ पे भाग तीन में, और आर्टिकल जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल है बारह से लेके जो है थर्टी फाइव तक है। इसके बाद में जो दूसरे तरह के जो हमारे जो राइट्स हैं, ये एक और राइट्स हैं, ये दूसरी तरह के हमारे राइट हैं जो भाग चार में है, ठीक है, और इसके ये पार्ट फोर में है, और जो आर्टिकल है हमारा थर्टी सिक्स से लेके फिफ्टी वन तक, ये यहाँ तक है, ठीक है। तो हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन में दो तरह के हमारे राइट्स हैं, एक भाग तीन में पार्ट थ्री में और एक पार्ट फोर में। इन दोनों में बेसिक फर्क क्या है कि यहाँ पे जो है पार्ट थ्री में वो है फंडामेंटल राइट्स, और इनको क्या करता है, नहीं मिलने पर इनको हम क्या करते हैं, जुडिशरी के पास में हम जा सकते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं या फिर क्या कर सकते हैं, हम हाई कोर्ट जा सकते हैं। ये क्या है, एक आवश्यक गारंटी की तरह है गारंटी मतलब कि आपको ज़रूर मिलेगा। जैसे ही आप मतलब कि आप कोई प्रोडक्ट लेते हैं, ये मान लीजिए कि आपने एक टीवी ले लिया और इसकी क्या होती है, एक साल की एक गारंटी होती है। अगर ये टीवी ख़राब हो जाता है एक साल के विद इन एक वन ईयर, तो क्या करता है, आपको दूसरा टीवी दिया जाता है या फिर उस टीवी को ठीक किया जाता है। तो ये गारंटी की तरह ही है, हमारी जो Fundamental Rights हैं वो भी क्या गारंटी की तरह है कि अगर इनमें कुछ भी कट हो जाता है, कुछ भी आपको नहीं मिलता है या इसमें कोई कमी कर दी जाती है, तो आप क्या कर सकते हो, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो और हाई कोर्ट जा सकते हो और वहाँ से क्या कर सकते हो, आप वापस अपने Fundamental Rights क्या कर सकते हो, प्राप्त कर सकते हो। लेकिन पार्ट फोर में ऐसा कोई फंक्शन नहीं है, ठीक है ना। पार्ट फोर में क्या है कि यहाँ पे आप सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट नहीं जा सकते। अब मैं यहाँ पे अगर बात करूँ कि दोनों में अंतर क्या है, तो अंतर तो बेसिकली देखो हमें कब समझ में आएगा, जब पहले हम क्या करें पार्ट थ्री पढ़ लें, ओके, इसके बाद में हम क्या करें पार्ट है ना जो है हम फोर पढ़ लें। अगर हम दोनों को पहले हम पढ़ लेंगे तभी हम क्या करेंगे, इनमें जो डिफरेंस है, इनमें जो अंतर है वो पता लगा पाएंगे। तो मैं यहाँ पे पहले अंतर नहीं बताऊंगा, अंतर कब बताएंगे हम, जब दोनों को हम कवर कर लेंगे। पहले पार्ट थ्री कवर कर लेते हैं, उसके बाद में पार्ट फोर कवर करेंगे, then हम दोनों में जो भी डिफरेंसेज हैं वो डिफरेंसेस देखेंगे। तो सबसे पहले लेते हैं पार्ट थ्री। अब कुछ जो है वो स्पेसिफिकेशंस हैं, हमारा जो Fundamental Rights हैं उनके कुछ स्पेसिफिकेशंस हैं। तो यहाँ पे बात करते हैं कि कौन से स्पेसिफिकेशंस है, कौन कौन सी क्या है विशेषताएं हैं। देखो यहाँ से क्वेश्चन है ना बहुत पूछा जाता है यूपीएससी में, ठीक है ना, जो Fundamental Rights की जो विशेषता है उसके बारे में। तो अधिकारों का सबसे पहले तो देखो पहली विशेषता क्या है कि हमने जो है हमारे जो राइट्स हैं उसका क्या हमने क्लासिफिकेशन किया है। ओके, क्लासिफिकेशन कैसे किया है कि हमने सात तरह के हमारे जो यहाँ पे जो सिटीजन्स हैं या सभी लोग हैं उनको क्या हमने सात तरह के राइट्स दिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये सात तरह के राइट्स है। पहले देखो पहला तो कौन सा है, समानता का अधिकार है, ठीक है। इसके बाद में दूसरा स्वतंत्रता, राइट टू फ्रीडम या लिबर्टी, इसके बाद में राइट अगेंस्ट एक्सप्लेनेशन, इसके बाद में रिलीजन से रिलेटेड है, फाइव जो है वो कल्चर से रिलेटेड है, और सिक्स जो है वो संवैधानिक अधिकार है, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज है। ओके, यहाँ पे पहले कभी एक और होता था, ठीक है, छह नंबर पे, उसको हमने हटा दिया। कौन सा था, उसको कब हटाया, ये हम आगे बात करेंगे। तो ये हमारे पास में जो है, अपन कई बार ऐसे कहते हैं कि हमारे पास में कितने, हमारे पास में छह है ना Fundamental Right है, लेकिन ये गलत है, छह Fundamental Right नहीं है, ये छह तरह के हैं, यानी कि ये क्लासिफिकेशन है छह तरह का। क्योंकि देखो अकेला जो राइट टू इक्वालिटी है उसी में कम से कम है ना जो है वो पांच है ना राइट्स हैं हमारे पास में, तो पांच तो अकेले यहीं हो जाते हैं। तो ये क्या है, ये क्लासिफिकेशन है, ओके, हमारे जो राइट्स का। सेकंड जो है वो खास बात देखते हैं कि क्या है, क्या विशेषता है राज्य व नागरिक दोनों के लिए। हमारे जो राइट्स है ना वो ओनली है ना पर्सनल नहीं है, वो कुछ ऐसे राइट्स हैं जो किस पे लागू होते हैं, स्टेट पे भी लागू होते हैं। स्टेट का मतलब यहाँ पे क्या है ये भी आगे आएगा। कुछ जो राइट्स हैं वो स्टेट पे भी लागू होते हैं, कुछ जो होते हैं फिर पर्सनल होते हैं। मीनिंग क्या देखो इस वर्ड का, यानी कि आपकी जो Fundamental Right है, ठीक है, मान लीजिए ये आपका जो है लिबर्टी का राइट था कि आपको बाहर घूमने से कोई रोक नहीं सकता, और ये यहाँ पे आपको मान लीजिए कि जो है Fundamental Right को वो गवर्नमेंट ने आपको रोक दिया, तो आप क्या करोगे, गवर्नमेंट के अगेंस्ट अपने फंडामेंटल राइट्स लेके जाओगे सुप्रीम कोर्ट में और गवर्नमेंट आपको रोक नहीं सकता, ठीक है। तो यहाँ पे जो मैंने लिखा ना राज्य के विरुद्ध है, यहाँ पे ये लाइन तो क्लियर हो जाती है कि ठीक है भाई हमें गवर्नमेंट नहीं रोक सकती, हमारे फंडामेंटल राइट्स को गवर्नमेंट कम नहीं कर सकती। नागरिकों से देखो क्या मतलब है यहाँ पे कि भाई जो नागरिक मैंने लिखा है ना, इस वर्ड का क्या मीनिंग है। इसका मतलब है जैसे आर्टिकल हमारा 17 है, ओके, इसमें कहा गया है अनटचेबिलिटी को है ना क्या माना गया, गलत माना गया, अस्पृश्यता माना गई है कि अस्पृश्यता का क्या होना चाहिए, अंत होना चाहिए, किसी भी रूप में ये मानी नहीं जानी चाहिए। तो अब ये किसके विरुद्ध होगा, अब ये नागरिकों के विरुद्ध होगा, यानी कि भारत के क्षेत्र में कोई भी पर्सन किसी को ऐसे नहीं कह सकता कि तू मेरे को टच नहीं कर सकता, मतलब जो है जैसे मंदिरों में नहीं जाने देना, ऐसे नहीं देना जाना जाने देना। तो ये जो है वो किसके विरुद्ध लगेगा, ये लगेगा किसी पर्टिकुलर पर्सन के विरुद्ध में, ठीक है, अगेंस्ट टू पर्टिकुलर पर्सन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा क्लियर कि नागरिकों से क्या मतलब है यहाँ पे, okay. Fundamental rights primarily protect individually from any state action but some rights are information against the individual, ठीक है। ये यहाँ पे जो है इंग्लिश में इसकी टर्म लिख दी। इसके बाद में थर्ड जो हमारे फंडामेंटल राइट्स की क्वालिटी है वो ये है कि ये ओनली फॉर है ना हम सिटीजन्स के लिए लिए ही नहीं है, यानी कि ओनली है ना इंडियंस के लिए नहीं है, ये फॉरेनर्स के लिए भी है कि हमारे बहुत सारे राइट्स ऐसे हैं जो किसके लिए, जो फॉरेनर्स के लिए भी हैं, ठीक है। फाइव राइट्स हमारे पास में ऐसे हैं, ओनली फाइव राइट्स हैं हमारे पास में, फाइव फंडामेंटल राइट्स हैं जो केवल ओनली सिटीजन्स के लिए हैं। वो कौन से, देखो आर्टिकल 15 और आर्टिकल 16, ये आर्टिकल में क्या आएगा ये आगे देखेंगे हम। इसके बाद में आर्टिकल 19 है, इसके बाद में जो है आर्टिकल नाइन ट्वेंटी नाइन है और 30 है। यहाँ पे जो है वो है समानता से रिलेटेड है, और जो आर्टिकल 16 है वो है अवसर की समानता, 19 लिबर्टी से रिलेटेड है, और ये दोनों अल्पसंख्यक माइनॉरिटीज के बारे में है। तो ओनली 5 फंडामेंटल राइट्स हमारे ऐसे हैं जो केवल किसके लिए, जो हमारे इंडियंस के लिए, बाकी के जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं, ठीक है, वो सभी के लिए हैं, यानी कि ऐसा जरूरी नहीं कि इंडियन हो उसी को मिलेगा, सभी को मिलेगा, ओके। इसके बाद में फोर्थ क्वालिटी देखो हमारे फंडामेंटल राइट्स की क्या है कि ये जो है एब्सोल्यूट नहीं है। Fundamental rights are not absolute rights and parliament could put reasonable restriction, कि ऐसे नहीं है कि जैसे मान लीजिए कि आपको जो लिबर्टी दी गई है कि आपको जो है वो राइट टू मूवमेंट है, ओके, कि आपको घूमने का ना अधिकार दिया गया है, राइट टू मूवमेंट दिया गया है। अब आप ऐसे नहीं कर सकते कि है ना कि ये रोड के बीच में आपने चलना शुरू कर दिया और कह दिया कि मैं तो रोड के बीच में चलूंगा क्योंकि मेरे को तो Fundamental Right मिला हुआ है चलने का, मैं कहीं पे भी घूम सकता हूँ। आप तो कहोगे मैं तो विधानसभा में जाके घूमूंगा, तो ऐसा नहीं होगा, ठीक है। इन पे क्या है, रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस कुछ लगे हुए हैं, ओके।
इसके बाद में कि जो हमारे फंडामेंटल की फाइव फिफ्थ जो क्वालिटी है वो है पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है। ओके, कि ये जो अपने नेचर में है वो पॉजिटिव भी है और नेगेटिव भी है। इसका क्या मीनिंग होता है? इसका मीनिंग होता है नेगेटिव तो कब हो जाएगा, जब है ना काम करने से रोकना। अगर ये काम कर, हमारे फंडामेंटल राइट्स स्टेट को काम करने से रोकते हैं तब तो ये नेगेटिव टाइप के हो जाते हैं, और अगर स्टेट को काम करने के लिए कुछ कहते हैं तब ये क्या हो जाते हैं, तब ये पॉजिटिव टाइप के होते हैं कि हाँ कहते हैं काम करने के लिए, तब ये पॉजिटिव टाइप के हो जाते हैं। ओके, जैसे आर्टिकल 14 है, ओके, वो क्या कह रहा है कि वो कानून के समक्ष समानता कह रहा है कि ठीक है, इक्वालिटी बिफोर लॉ, कि सभी के साथ में क्या होना चाहिए, कानून के समक्ष समानता, यानी कानून के नज़र में सभी समान होने चाहिए। अब ये देखो काम करने के लिए कहता है, इसका मतलब ये क्या पॉजिटिव नेचर का है। इसके बाद में जो है वो आता है आर्टिकल 15। 15 ऐसे कहता है कि ना कि भेदभाव नहीं करना है राज्य को, यानी कि गवर्नमेंट को क्या नहीं करना है, भेदभाव नहीं करना है। अब नहीं करना है, ये भेदभाव करने से रोक रहा है, तो यहाँ पे क्या हो जाता है, नेगेटिव जो है वो इमेज आ रही है यहाँ पे कि जो है नेगेटिव नेचर निकल कर सामने आता है। ओके, इस टाइप के भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, तो आप याद रखें, ध्यान में रखें कि अगर काम करने से अगर स्टेट को रोका जा रहा है किसी भी फंडामेंटल राइट्स के थ्रू, तब तो वो हो जाएगा नेगेटिव नेचर का, और अगर वो हाँ कह रहा है काम करने के लिए तब वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव नेचर का। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब आ जाता है हमारे पास में आर्टिकल 12 और 13। अब हमें क्या करना है, दो आर्टिकल पढ़ने हैं यहाँ पे, ठीक है। आज हम यही करेंगे कि जो है आर्टिकल एक तो पढ़ेंगे 12 और एक पढ़ेंगे आर्टिकल 13। आर्टिकल 12 पढ़ने से पहले हमें आर्टिकल 13 पढ़ना पड़ेगा। ओके, तो अब देखो आर्टिकल 12 13 क्या कहता है। आर्टिकल 13 की सिर्फ एक ही लाइन हमें पढ़नी है, उसके बाद में हम क्या जाएंगे, आर्टिकल 12 में जाएंगे। तो आर्टिकल 13 देखो क्या कह रहा है, राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बनाएगा। यहाँ पे सिर्फ एक वर्ड आपको काउंट करना है। ओके, राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बनाएगा, और दूसरा ये दो ही वर्ड है यहाँ पे जो इस आर्टिकल पूरे आर्टिकल में काम के, जो मूल अधिकारों को कम करे, यानी कि स्टेट है ना वो ऐसा कोई काम नहीं करेगा जो कि राज्य मूल फंडामेंटल राइट्स के अगेंस्ट जाएगा, ऐसा कोई कानून नहीं बनाएगा। विधि मतलब लॉ होता है यहाँ पे, या फिर कानून भी कहते हैं इसको। ओके, और राज्य, अब देखो राज्य का क्या मतलब है यहाँ पे, भाई राज्य से मतलब राजस्थान, हरियाणा, पंजाब मतलब है क्या यहाँ पे, ये डिफाइन किया गया आर्टिकल 12 में, यानी आर्टिकल 13 में जो राज्य नाम, जो स्टेट वर्ड जो यूज किया गया है उसको डिफाइन कहाँ पे किया गया है, उसको डिफाइन किया गया आर्टिकल 12 में। तो अब हम आर्टिकल 12 की तरफ जाएंगे और देखेंगे कि स्टेट को जो है किस तरह से यहाँ पे जो है डिफिन, डिफाइन किया गया है। देखो यहाँ पे ये जो मैंने इंग्लिश इसका टर्म लिखा है, the state shall not make any law which takes away the rights conferred by the part and any law made in the contravention. Okay, तो अब यहाँ पे मीनिंग देखेंगे कि भाई स्टेट का क्या मीनिंग है और जो यहाँ पे वर्ड यूज किया गया लॉ, इन दोनों वर्ड्स का क्या मीनिंग है। तो सबसे पहले हम आते हैं स्टेट कि स्टेट की डेफिनेशन क्या है। तो स्टेट की डेफिनेशन देखो कहाँ पे दी गई है, आर्टिकल 12 में दी है। तो अब हम आर्टिकल 12 देखते हैं। ओके, यहाँ पे राज्य की परिभाषा केवल भाग तीन के लिए। इसका मतलब ये है कि जो यहाँ पे जितनी ये लिखा गया है ना परिभाषा, डेफिनेशन जो दी गई है आर्टिकल ट्वेल्व में स्टेट की, वो सिर्फ कहाँ तक काम आएगी? वो सिर्फ काम आएगी आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर आर्टिकल थर्टी सिक्स तक, थर्टी फाइव तक काम में आएगी, सॉरी, ठीक है, कि भाग तीन में काम आएगी। अगर भाग तीन पार्ट थ्री के अगर अलावा आप कहीं पे बात करोगे तो ये स्टेट की डेफिनेशन नहीं काम में आएगी, ये सिर्फ यहीं तक काम में आएगी आर्टिकल ट्वेल्व से लेकर थर्टी फाइव तक। तो देखो किस किस को शामिल किया गया स्टेट में, तो ये है जो निम्नलिखित के भाग तीन के अधीन राज्य के रूप में शामिल किया गया। पहला तो कौन है? केंद्र सरकार, ठीक है, और संसद, यानी कि central government and parliament of India, okay. इसके बाद में सभी स्टेट्स की जो सरकार है उनको शामिल किया गया है कि स्टेट जो गवर्नमेंट है ना वो भी राज्य के अधीन है। इसके बाद में आ जाता है स्थानीय प्राधिकारी, ऑल लोकल अथॉरिटीज। इसके बाद में फोर्थ नंबर पर है अन्य प्राधिकारी, अदर अथॉरिटीज। तो सबसे पहले ये देखते देखो दोनों तो क्लियर हो जाते हैं हमारे पास में, first and second is the clear, okay, कि सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है, ओके, इसके बाद में पार्लियामेंट है और स्टेट लेजिस्लेचर्स है, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे ये देखते हैं स्थानीय प्राधिकारी जो ऑल लोकल अथॉरिटीज है, यहाँ पे इससे क्या मीनिंग है। सबसे पहले यहाँ पे मीनिंग निकल के सामने आता है जो है वह है पंचायतों और नगर पालिका से, ठीक है, जो स्थानीय जो लोकल बॉडीज हैं उनसे, नगर पालिका से। इसके बाद भी देखो कुछ केस सामने आते हैं, कुछ है ना जो सुप्रीम कोर्ट के पास में कुछ केस जाते हैं, तो सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, डिफाइन करता है इसके बाद में कि किस किस को क्या करेगा, वो शामिल करेगा, ठीक है, शामिल किस में करेगा, स्टेट के डेफिनेशन में वो किस किस को शामिल करता है। तो वो देखते हैं कि वो कौन कौन सी चीज़ें जिनको है ना स्टेट की डेफिनेशन में शामिल किया है। तो ऑल लोकल जो अथॉरिटीज है, देखो उसमें कौन कौन से चीज़ों को शामिल किया है। या तो ना जो लो, लो, लोकल बॉडीज होती है उसका क्या होना चाहिए, सेपरेट लीगल एक्सीडेंस होना चाहिए, function in a defined area कि किसी पर्टिकुलर जो एरिया है, क्षेत्र है, वहाँ पे वो काम करते होनी चाहिए। हैज पावर टू ना रेज फंड्स, यानी कि उसके पास में जो है वित्त पोषण की जो है वो क्षमता होनी चाहिए कि वो क्या कर रहा है, अपने काम चलाने के लिए क्या कर रहा है, वित्त पोषण, यानी कि वो फाइनेंस जो है वो रेज कर रहा है, ओके, फंड्स इकट्ठा कर रहा है, और ऑटोनॉमस हो। अगर ये सारी क्वालिटीज है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में तो उसको किसके अंडर माना जाएगा, उसको माना जाएगा कि वो क्या लोकल अथॉरिटीज है, ओके। ये पूछ सकते हैं। यहाँ पे जो ये केस आया था यूनियन ऑफ इंडिया वर्सेज जो है आरसी जैन है, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन दिया था कि लोकल अथॉरिटीज से क्या माना जाए, ओके। इसमें पहले से कौन कौन शामिल है, इसमें पंचायतें तो शामिल नहीं, पहले से ये ध्यान रखना, पंचायतें और कौन शामिल है, नगर पालिका। सबसे पहले मीनिंग इसी से लिया जाता है लोकल अथॉरिटीज का, लेकिन इसके बाद में जो ये जो चारों काम कर रहे हैं कोई भी, उसको क्या माना जाएगा, उसको लोकल अथॉरिटीज माना जाएगा, ओके। इसके बाद में जो अदर अथॉरिटीज है, वो कौन है देखो। तो डिफरेंट डिफरेंट केस जब सुप्रीम कोर्ट के पास में जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट डिसीजन देता है और इन सारी चीज़ों को क्या इन्होंने माना है कि जिन जिन में ये क्वालिटीज है, entire state capital is own and managed by state. अगर कोई ऐसी कोई संस्था है जिसको क्या कर रहा है कि जो जो राज्य की जो है वो कैपिटल से चल रहा है, कि स्टेट के अगर कैपिटल से यानी कि जो है उसको राज्य क्या दे रहा है, पैसे दे रहा है काम चलाने के लिए, तो अगर राज्य के पैसे से अगर कोई ऑर्गेनाइजेशन संस्था चल रही है तो उसको अदर अथॉरिटीज माना जाएगा। ओके, इसके बाद में कि depart of government is transferred, कि उसको क्या क्या गवर्नमेंट ने कुछ पावर्स उसको दे रखी है, ठीक है, तो भी उसको क्या माना जाएगा, अदर अथॉरिटीज माना जाएगा। Okay, electricity board of India ये केस एक है ना फेमस केस है, ठीक है। इसमें है ना गवर्नमेंट ने, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ऐसे कहा था कि ये जरूरी नहीं कि उसको ना राज्य चलाए या नहीं चलाए, ठीक है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, बस फर्क ये पड़ता है कि क्या उसके पास में जो है वो लॉ बनाने की पावर है क्या। अगर किसी भी संस्था ऑर्गेनाइजेशन जिसके पास में लॉ बनाने की पावर है, यानी कि कोई वो रूल बना सकता है, कोई भी नियम बना सकता है, तो उसको क्या माना जाएगा, उसको माना जाएगा अदर अथॉरिटीज, ठीक है। कि अदर अथॉरिटीज में किसको माना जाएगा, वो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन जो क्या कर सकता है कि जो रूल बना सकता है थोड़े से भी। ओके, अब आ जाते हैं आर्टिकल 13 में। तो देखो आर्टिकल 13 क्या कहता है कि राज्य ऐसी कोई विधि नहीं बना जाएगा। तो देखो राज्य वर्ड को हमने डिफाइन कर लिया, ये चार तरह के राज्य में चार चीज़ों को शामिल किया था, ओके, इसको डिफाइन कर लिया। अब यहाँ पे एक और वर्ड आता है विधि। इस विधि से क्या माना जाए, यहाँ पे जो यहाँ पे विधि से मतलब है लो, तो इससे क्या माना जाए, तो इसमें आर्टिकल 13 में इसको डिफाइन किया गया लो में। सबसे पहले देखो आर्टिकल आ जाता है 13(1, इसमें ना दो तरह के ना मानी गई है जो विधि है उनको दो तरह से माना गया है, लो जो भी है ना उनको दो तरह का माना गया है। जो यहाँ पे विधि था, लो वर्ड था, उसमें दो चीज़ों को शामिल किया। एक तो संविधान से पूर्व विधि, यानी कि हमारा जो संविधान बनकर तैयार हुआ 1940 जो है 9 में संविधान हमारा बना और हमने इसको लागू किया 1950 में, तो इससे पहले जो कानून बन रहे थे यहाँ पे, कि इससे पहले जो कानून बन रहे हैं, ओके, उनके बारे में है। आर्टिकल कौन सा है, 13 जो है 1 है। इसके बाद में कौन सा है, आर्टिकल 13 का क्लोज 1 है, जो किसके बारे में बात कर रहा है, संविधान से पहले के जितने भी कानून है उनके बारे में बात कर रहा है। और आर्टिकल 13 का क्लोज 2 है, वो किसके बारे में बात कर रहा है, हमारा संविधान जो बन चुका है उसके बाद की बात कर रहा है कि अब जो लॉ बन रहे हैं, अब जो कानून बन रहे हैं उनके बारे में बात कर रहा है। देखो पहले जितने भी कानून थे उनके बारे में हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है कि अगर मान लीजिए पहले जैसे कि ये कोई लॉ बना हुआ है, ओके, और ये हमने क्या आज जो Fundamental Rights बनाए हैं, तो इस पहले जो लॉ बना हुआ है उसके ऊपर क्या हो जाएगा, आज का हमारा जो Fundamental Rights है वो इसको कवर कर लेगा पूरी तरह से, ठीक है, और ये जो पहले वाला है वो छुप जाएगा इसके पीछे, और ये हमारा जो आज वाला Fundamental Right है वो ही सही माना जाएगा, जबकि पहले वाला लॉ है उसको क्या माना जाएगा, उसको कैंसिल माना जाएगा, ये नया वाला लॉ इसको कवर कर लेगा। तो इसको कवर कर लेगा, इसी ना प्रिंसिपल को नाम दिया आच्छादन का सिद्धांत, डॉक्ट्रिन ऑफ है वो एलेप्स नाम दिया गया है इसको, ओके। इसके बाद में आता है संविधानेतर विधि, यानी कि post constitution, post constitution law, यानी संविधान बनने के बाद में अगर कोई कानून बनाता है तब क्या होएगा।
तो मान लीजिए देखो ये कोई गवर्नमेंट है, ओके, ये किसी स्टेट की गवर्नमेंट मान लीजिए, या फिर आप इसको जो स्टेट ही मान लीजिए। स्टेट का मतलब यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, जो हमारा आर्टिकल 12 कह के आया अभी कि चार्ट जो डिफाइन किया। अब इन्होंने मान लीजिए एक ये लॉ बनाया है, यहाँ पे इतना बड़ा ये एक लॉ है, ये लॉ यहाँ तक क्या करता है, यहाँ तक है ना, ये क्या Fundamental Rights को क्या कर रहा है, अवॉइड कर रहा है या Fundamental Rights को कैंसिल कर रहा है। तो इस लॉ को क्या माना जाएगा, यहाँ तक कैंसिल माना जाएगा। अगर इससे आगे है ना ये है ना मतलब सही है तो इसको सही माना जाएगा। जैसे एक एग्जाम्पल लेता हूँ कि मान लीजिए सुप्रीम को, मान लीजिए कोई गवर्नमेंट है जिसने ये लॉ बना दिया कि 8 बजे से लेकर 10 बजे तक लोग बाहर नहीं घूम सकते, 10 बजे से लेकर लोग फिर जो है अगले 8 बजे तक लोग अपने घरों से बाहर घूम सकते हैं बिना किसी दिक्कत के। अब देखो 10 बजे से लेकर जो 8 बजे का लॉ है ये ना, ठीक है, ये तो ठीक है, ओके, लेकिन जो सुबह 8 बजे से लेकर और जो सुबह 8 बजे तक का ये जो उन्होंने लॉ बनाया है ये गलत है। तो पूरे लॉ को कैंसिल नहीं माना जाएगा, इतने इतने लॉ को कैंसिल माना जाएगा कि ये लॉ जो है वो गड़बड़ है। आगे का बिल्कुल सही है 10 से 8 तक का, क्योंकि इसमें किसी Fundamental Rights को ये क्या कर रहे हैं वो नहीं रोक रहे हैं। जबकि यहाँ पे 8 से 10 घूमने से रोका गया तो हमारा जो राइट टू जो है ना मूवमेंट है उसको क्या हो रहा है, ये खत्म कर रहे हैं, तो ये लॉ कैंसिल माना जाएगा, इतना था इतना था, नहीं कि पूरा लॉ कैंसिल माना जाएगा। इसी को क्या बोला गया है, इसी को बोला गया पृथक्करण का सिद्धांत बोला गया है, डॉक्ट्रिन ऑफ जो है सेवरेबिलिटी बोला गया है इसको, ओके। और अब मान लीजिए कि ये जो 8 से 10 जो इन्होंने लॉ बनाया है, एक 8 सुबह के 8 बजे से लेकर सुबह के 10 बजे तक का एक लॉ है जिसमें घूमने से रोका जाएगा, तो इसको एग्जामिन कौन करेगा, हमें कौन बताएगा कि ये लॉ गलत है या सही है, ये हमें बताएगा सुप्रीम कोर्ट, यानी हमारी जुडिशरी बताएगी, और जुडिशरी इसको चेक करेगी। इसीलिए इसको एक और यहाँ पे चीज निकल के सामने आती है, न्यायिक पुनर्विलोकन, जुडिशियल रिव्यू। अब आपसे पूछा जाए कि जुडिशियल रिव्यू हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में कहाँ पे है, तो ये है आर्टिकल कहाँ पे, 13 के टू क्लोज 2 में है, और वो इनडायरेक्टली दिया गया है, नहीं कि डायरेक्टली दिया गया है, ओके। तो ये है हमारा आर्टिकल 13(2, ठीक है, यहाँ पे 13(2 कवर हो जाता है और 13 फर्स्ट कवर हो जाता है। इसके बाद में देखो अभी हमने एक चीज बात कर ली स्टेट के बारे में, ठीक है, दूसरी बात कर ली हमने लॉ के बारे में, यानी कि विधि के बारे में। अब यहाँ पे ये है कि विधि द्वारा मतलब कोई भी हमारा जो Fundamental Rights है उसको खत्म नहीं किया जा सकता, ओके, ये कहा गया था आर्टिकल 13 फर्स्ट और 13 2 में। अब तो क्या गवर्नमेंट ऐसा कर सकते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करके और हमारे किसी Fundamental Rights को खत्म कर सकती है, तो क्या ऐसा कर सकती है क्या? अब ऐसा कर सकती है या नहीं कर सकती है, इसके लिए तो सबसे पहले हमें ये पता लगाना पड़ेगा कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है क्या वो, वो भी अंडर लॉ है या नहीं है, ओके, कि वो लॉ है या उससे अलग है। तो इसके लिए देखो कई सारे केसेस सुप्रीम कोर्ट में गए और सुप्रीम कोर्ट ने हर बार अलग-अलग अपना डिसीजन दिया, ओके। हर बार बताया उसने कि वो लॉ जो है वो अमेंडमेंट होगा या नहीं माना जाएगा।
ये कुछ केसेस थे जिनके बारे में हम कल पढ़ेंगे कि कौन कौन से इन केसेज में क्या डिसीजन आता है। सबसे पहले शंकरी प्रसाद आता है, उसमें सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आता है, सज्जन सिंह में, गोलकनाथ में, और उसके बाद में ट्वेंटी फोर्थ जो है, ये यहाँ पे ट्वेंटी फोर है, ट्वेंटी फोर्थ जो अमेंडमेंट करती है इंदिरा सरकार, वो क्या था और उसमें जो है कॉन्स्टिट्यूशन जो अमेंडमेंट है उसके बारे में क्या किया गया, केशवानंद भारती में क्या किया गया। यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर शुरू हो जाता है और यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन जो है अब तक एग्जाम में पूछे गए। तो इसके जो नेक्स्ट चैप्टर है वो हम कल आपको।